हेलो गाइज, वेल्कुम डू मैं चानल, स्टेडियन लाइफस्टैल, कैसे हैं आप सभी, so today we have BHIC 133, History of India, 12-6 से 17-7 तक, इसमें आपके इन सब चीज़ों के बारे में हिस्ट्री बताई हुई है, और यह सबजेक्ट भी आपको, as you know, हिस्ट्री का यह है, तो हिस्ट्री में आपके जो आंसरों ने होने चाहिए, वो पॉइंट्स में होने चाहिए, ठीक है, और प्रोपर हेडिंग के साथ होने जी, ताकि टीचर को लगे, ठीक है, आपने लिखा है, और आपकी विध हेडिं है, पॉइंट है, सब कुछ है, ठीक है, तो हो स्टार्ट करते है, यूनिट वाइस लिखा हुआ है, सीक्वेंस वाइस है, पनमोर थिंग के इसका जो एक्जाम है, वो आपका 100 मार्क्स का, it means 3 आर्स का, कोशन आपको 2020 मार्क्स के मिलेगी, और चोइस आपको मिलेगी, में, so let's start, कोशन नमबर 1, पॉलिटिकल क्रोनिकल्स, दिल्ली सलतनत, मुगल्स, कोशन नमबर 2, इंचा ट्रेडिशन, शॉर्ट कोशन में आएगा, ये सूफी राइटिंग, शॉर्ट कोशन में आएगी, कोशन नमबर 5, तो मॉंगल प्रोब्लम, शॉर्ट में आएगा, को को स्काम, इनाएग नमबर 6, बाइग, बाइगा, कोशन नमबर 5, वर इज जुर्ट में, उर्याग, कोशन में आएग, को तो मी को स्विछिकल फॉर्ट कोुन नमू इन नमिंपिटल्स, कोशन नमबर 6, painting, शॉर्ट को तो मुछल्स, अजॉर्ट कोशन नमबर 6, हैं कोशन नमबर 14, the Salafate and Delhi Sultanate, short questions कोशन नमबर 15, provincial administration under the Mughals कोशन नमबर 16, what were Iqta, कोशन नमबर 17, what were Jagir ये भी आपका short term, short में आएगा कोशन नमबर 18, Mughal land revenue system, explain करने के लिए बोला जाएगा कोशन नमबर 20, revenue administration of Delhi Sultanate, sultans कोशन नमबर 20, agranian relations between Mughals India ये Mughals between only Mughals India की कोशन नमबर 21, trade and commerce under Mughals कोशन नमबर 22, agriculture technology, कोशन नमबर 23, textile technology इन तोनों में से most mobile सिर्फ एक ही आएगा तो एक और दोनों में से कोई साभी एक आ सकता है तो आपको दोनों ही पढ़ने है कोशन नमबर 24, emergence of bhakti movement इसमें आप ये सब बताएंगे कब से कब स्टार्ट हुआ, कहां पे जादा था, कहां पे कम था, everything कोशन नमबर 25, the chesty movement फर्स और इसका सेकंड फेस कोशन नमबर 26, Mughal architecture कोशन नमबर 27, Mughal paintings then we have some important questions and extra questions that are कोशन नमबर 28, early problems faced by Humayu कोशन नमबर 29, write a note on Mughal Rajput relations कोशन नमबर 30, chief characteristics of Mughal empire कोशन नमबर 31, tradition of history writings in medieval India so these are your questions of PHIC 133, important questions यह सभी questions आपके previous year कोशन पेपर में से लिये होगे जो लिये गए है, जो इस subject के है और जो इसके जैसे subject है तो क्या होता है ना, कि जो questions होते हैं वो questions सेम ही रहते हैं बस उनको थोड़ा, ऐसे उनकी language तोड़ी change करते हैं questions और topic वो ही रहता है ठीक है, तो मैंने previous year questions के basis पे ही यह questions आपके लिए ready करें हैं, तो यह questions आप पढ़ लीजिए, exam में आपको काफी help मिलेगी, points में answer लिखिए, neat and clean आपकी sheet हो तो आपको अच्छे marks मिल सकते हैं ओके guys, like, share and subscribe my channel, thank you